तो हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से आप सभी को इस नए वीडियो में। आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बीपीएससी टीआरई थर्ड को लेकर के, साथ ही साथ हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट नोटिस को लेकर के कि उन नोटिस में क्या कहा गया है बीपीएससी के द्वारा। और सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपका जो है फॉर्म अप्लाई करने का डेट दस दो से लेकर तेईस दो तक जो दिया गया है, क्या उसमें डेट को बढ़ाया जाएगा या फिर अविस्तारित रहेगा। तो दोस्तों दस दो से फॉर्म आपका फिल हो रहा है, अभी तक जो फॉर्म नहीं फिल किए हैं जाके फिल कर सकते हैं। साथ ही साथ हम बात करेंगे इस वीडियो में कि कितने सीट है, अभी तक जो है सीट जो है नहीं दिया गया है, टोटल सीट कितने आएगा टीआरई थर्ड में। तो सर सबसे पहले मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि एक नोटिस है, उस नोटिस को देखिएगा, फिर मैं आप लोगों को बताने का काम करूँगा। यहाँ पे नोटिस देख सकते हैं, तेरह को रिलीज किया गया है नोटिस है एक। इस नोटिस के दरमियान जो लिखा गया है, अब इसमें पढ़ेंगे तो देख सकते हैं, इसको आपको करने के बाद एक पीडीएफ आएगा और देख सकते हैं बिहार लोक सेवा आयोग। इसमें लिखा गया है कि जो विद्यालय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के अंतर्गत परीक्षा वर्ग एवं अति अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग हेतु दिनांक एक दो दो हज़ार चौबीस को प्रकाशित पूरक परीक्षा फल में सफल अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है। यानी कि जो पूरक यानी कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर के इसमें कहा गया है, ठीक है, जो पहले टी आर ई टू में जो है पास किए हैं उसको लेकर कहा गया है। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो कोई ऐसा नोटिस नहीं आया है जिसमें वैकेंसी के बारे में बताया है। लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि वैकेंसी जो है आपका टोटल जो वैकेंसी आने वाली है वो आपको, आपको साठ हज़ार साठ के टू सत्तर के के ही बीच आएगा, ठीक है, इतना के बीच आपका वैकेंसी आएगा, साठ हज़ार से सत्तर हज़ार। और सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है आने वाला है किसमें बताना चाहूँगा, वन टू फाइव में ज़्यादा वैकेंसी आने वाली है इस बार भी। और जो डीएलएड किए हैं उसके लिए तो बल्ले बल्ले है, क्योंकि वैकेंसी जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा, यानी कि बीस हज़ार से प्लस वैकेंसी कहने को मिल सकता है, तीस हज़ार भी आ सकता है इसमें, ठीक है। तो डीएलएड वाले का तो बल्ले बल्ले है, और भी स्टूडेंट जो बीएड किए हैं, जो कि स्टेट किए हुए हैं, नाइन टेंथ एलेवन ट्वेल्थ, सबके लिए एक अच्छा समझिए बीपीएससी थर्ड में जो है वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। जैसे ही कोई नोटिस या अपडेट आता है मैं आप लोगों को अपडेट करता हूँ वीडियो के माध्यम से। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।